मध्पृदेश में त्रिय सरीय पपंचाइच छुनाव निरस्त कर दिये गए हैं राज निर्वाचान आयोग ने 4 दिसमबर 2021 के द्वारा घोशित किया गया चुनाव कारिकरम निरस्त कर दिया है आपको बतादै किससे पहले मदप्रदेश तरी सरी पंचाय चुनाव को लेकर राज निर्वाचान आयोग में एक बैठक होई अध्यादेश को वापस लिए जाने के बाद राज चुनाव आयोग ने कानूनी सिति को लेकर आज विधिव शिशक्यों के साथ पूरी बैठक की शिवराज सरकार के द्वारा मदप्रदेश पंचाय राज और ग्राम स्वराज संशोधन अध्यादेश को वापस लिए जाने के बाद उमीर जताय जा रही थी कितरी सरी पंचाय चुनाव सोंबार को स्थगित या फिर रद कर दिया जाएगा लेकिन देश शाम तक भी ये फैसला नहीं हो सका था उधर चुनाव आउग तो बसन प्रतापसिंग ने पंचाय दिवम ग्रामिट विकास के साथ आयोग के अधिकारियों के साथ बैठा की और विवन ने पहली हों पर चर्चा की इसके बाद विदी विशेशगियों से किराय सेनर ने लिया गया आयोग के सचे बिया जामूत का कहना ह है कि चुनाव को लेकर कोई भी फैसला कानूनी ड्राय लेने के बाद ही लिया जाएगा सुवार को रज चुनाव आयोग में दिन भर बैठा को का दोर जारी रहा और चुनाव आयोग तो ने करीब देर घंटे तक प्रधान सचेव और पंचायत ग्रामिट विकास विवाग हुमाकांत उमराव और निदेशक पंचायत राज आलू कुमार सिंग और आयोग के अधिकारियों के साथ बैठा की ऐसे इस्तिती में ये निर्वाचन प्रक्रिया निरस्त कर दी गई है सब जो अभी चंपंचायत के चनाव चल रहे थे उनकी प्रक्रिया में क्या जिन्गों ने फॉर्म भर दिया है या उनको लेकर क्या कोई विद्धिती में सारे उमीदवारों की अभिर्तिता भी निरस्त हो गई है और जिन्होंने अपने जो निक्षेब राशी जमा की है व प्रसुर है विजब जे ए झाले